रेड ब्लड सेल हमारे खून को लाल रंग देता है, लेकिन क्या आपको ये पता है कि पीलिया हो जाने में हमारे शरीर का जो रंग पीला हो जाता है उसके पीछे भी ये रेड ब्लड सेल का ही हाथ होता है? कैसे? चलिए ढंग से समझते हैं इस बात को। एक रेड ब्लड सेल की उम्र लगभग 120 दिन की होती है। अपना जीवन जी लेने के बाद रेड ब्लड सेल स्प्लीन में जाता है, जहां पर स्प्लीन उसका कैटाबॉलिज्म करके यानी उसे तोड़कर उसके हीमोग्लोबिन को हीम और ग्लोबिन प्रोटीन दो भागों में विभक्त करना शुरू कर देता है। क्या होता है कि ये जो ग्लोबिन प्रोटीन है वो छोटे-छोटे अमीनो एसिड में टूटकर ब्लड में ही मिल जाता है, लेकिन ये जो हीम है इसका मेटाबॉलिज्म होकर ये Bilirubine बना लेता है। इस पर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है, आप वो देख लेना। लेकिन अभी आते हैं टॉपिक पर। देखिए, जैसे ही ये स्प्लीन हीम को तोड़कर Bilirubine बनाया, ये ब्लड स्ट्रीम में रिलीज होने के बाद एल्ब्यूमिन प्रोटीन से बाइंड होकर सीधे हमारे लिवर में जाता है, जहां लिवर स्प्लीन से आए Bilirubine को कन्वर्ट कर देता है वाटर सॉल्युबल Bilirubine में। जो Bilirubin स्प्लीन से आया रहता है वो लिपिड सॉल्युबल होता है, पानी में घुल नहीं सकता है। अब यही Bilirubine जो लिवर वाला है वो जाएगा सीधे हमारे बाइल में, जिसे स्टोर करता है हमारा गॉल ब्लैडर। गॉल ब्लैडर से बाइल जाता है हमारे छोटी आंत में, जहां पर जो हम घी तेल वगैरह खाए रहते हैं उसके पाचन के लिए ये बाइल बहुत मदद करता है। स्मॉल इंटेस्टाइन में ये Bilirubine दरअसल यूरोबिलिनोजन में बदल जाता है, जो 80% पेट में ही रखकर स्टर्कोबिलिनोजन में कन्वर्ट होकर हमारे स्टूल को पीला रंग देता है। वही 20% यूरोबिलिनोजन हमारे ब्लड में मिल जाता है और यूरिन को पीला रंग देता है। अब इस पूरे के पूरे प्रकरण में किसी को पीलिया कैसे हो जाता है, हमें यही तो जानना है। देखिए, अगर किसी भी तरीके से हमारे ब्लड में Bilirubine का कॉन्सेंट्रेशन 2 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज्यादा हो जाता है तो व्यक्ति को पीलिया हो जाता है। पूरा शरीर पीला हो जाता है, स्किन पीला हो जाता है, आंखों का स्क्लेरा भी पीला हो जाता है। और ये पीलिया शरीर में तीन तरीके से होता है। वो तीन तरीका क्या है? जब शरीर में बहुत ज्यादा ब्लड टूटना शुरू हो जाए किसी भी कारण से, जब लिवर खराब हो जाए, या जब गॉल ब्लैडर में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, इन तीन कारणों से ही किसी को पीलिया होता है। देखिए, पहले कारण पर आते हैं। शरीर में जब बहुत ज्यादा ब्लड टूटना शुरू हो जाता है तब पीलिया किसी को कैसे होता है? देखिए, जब हमारे बोन मैरो में अबनॉर्मल रेड ब्लड सेल्स का निर्माण होने लगता है तो ये अबनॉर्मल रेड ब्लड सेल को शरीर खुद ही तोड़ने लगता है, या व्यक्ति को किसी तरीके का एनीमिया हो या फिर किसी भी तरीके का मेडिकल कंडीशन जो बहुत ज़्यादा ब्लड को तोड़कर Bilirubine की संख्या को हमारे ब्लड में बढ़ाना शुरू कर दे, तब भी व्यक्ति को पीलिया होने लगता है। दूसरे प्रकार का पीलिया व्यक्ति को तब होता है जब व्यक्ति का लिवर खराब हो जाता है। लिवर खराब कैसे होता है? एक्सेसिव अल्कोहल के कंजम्पशन से, लिवर में किसी तरीके से इन्फेक्शन हो जाने से जिसे हेपेटाइटिस कहते हैं, या फिर जब लिवर सिरोसिस हो जाता है तब। ये सब बहुत ही खतरनाक कंडीशन होता है। ऐसा करने से लिवर ढंग से काम ही नहीं कर पाता है और ऐसे में लिवर से चाहे वो कॉन्जुगेटेड Bilirubine हो या अनकॉन्जुगेटेड Bilirubin ब्लड में मिलने लगता है, जिससे व्यक्ति को पीलिया होने लगता है। ये खतरनाक भी हो सकता है क्योंकि लिवर का खराब होना एक बहुत ही गंभीर समस्या होती है। तीसरे प्रकार से जो व्यक्ति को पीलिया हो सकता है वो गॉल ब्लैडर के ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होता है। जब गॉल ब्लैडर में पथरी की वजह से बाइल छोटी आंत में जा ही नहीं पाता है, या फिर जब गॉल ब्लैडर में कैंसर हो जाता है तब ऐसे कंडीशन में गॉल ब्लैडर से Bilirubine सीधे हमारे ब्लड में मिलने लगता है और व्यक्ति को पीलिया हो जाता है। गॉल ब्लैडर के ट्रीटमेंट से ही इसे ठीक किया जाता है। शरीर का पीला हो जाना, आंखों का पीला हो जाना, नाखून का रंग पीला हो जाना, ये सब इसके सिम्टम्स है और कोई बहुत बड़ा सीरियस सिम्टम्स देखने को नहीं मिलता है इसका। हाँ, जिस कारण से व्यक्ति को पीलिया हो रहा है वो सीरियस हो सकता है, जैसे लिवर में इन्फेक्शन हो गया हो, अल्कोहल डिजीज हो या फिर सिरोसिस हो, ये सब जानलेवा भी हो सकता है। इसीलिए इसका ट्रीटमेंट भी अंडरलाइंग कॉज को ट्रीट करके ही किया जाता है। Blood test, liver function test, इन सब चीज़ों से इसे डायग्नोज किया जाता है। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि पीलिया को लेकर आप कभी भी अब कंफ्यूज नहीं होंगे।